प्रदूशन से तमाम लोग परिशान हैं लेकिन नेता सियासत की पारी खेलने में इतना वेस्थ हैं कि आज भी ये मुख्यमंत्री कहता है वो मुख्यमंत्री मुझसे नहीं मिल रहा वो मुझसे नहीं मिल रहा मिलने की भी तब इन्हें सुझती है जब हालात इतने एमर्जेंसी वाले बन जाते हैं लेकिन ओड इवन लग सकता है थोड़ी सी रहा बिल्कुल नमस्कार मैं हूँ पादमजा जोशी 72 घंटे लेट ही सही पर कम से कम केज़िवाल सरकार जागी तो है थोड़ी सी ही देर मैं होने वाली है घोश्रा ओड इवन की दुबारा याने की फेस थ्री का ओड इवन वापस आ सकता है पर क्या इससे जो पूरी प्रॉब बिल्कुल नमस्कार मैं हूँ प्रीती चौधरी और इसके बीच में हम आपको दिखाएंगे जल्कियां साहत्य के सबसे बड़े महामन से कल शुरू हो रहा है आज तक पे साहत्य आज तक तो साहत्य आज तक के बारे में प्रीती ने आपको बता दिया है साहत्य आज तक की बाते करेंगे और याद रखिये कल से ये शुरू हो रहा है दस ग्यारा बारा नमबर लेकिन बड़ी खबर का रुख करते हैं क्योंकि इससे पता नहीं कितनी राहत मेल पाईगी लेकिन ए योजना चलेगी ट्राफिक में कमी आएगी और प्रोदूशन पर कुछ कंट्रोल किया जा सकेगा सरकार ने ये भी फैसला बहुत देर से लिया है तीन दिन से दिल्ली एंसियार में लोग जान जोखिम डाल में डाल कर स्मॉग से जूच रहे हैं लेकिन इस पीच अब ये एक पहला कदम सवाल यही है कि सारे के सारे सो रहे हैं ऐसी गहरी नींद है कोई डिस्टर्ब ना करें अब ये स्मॉग आ गया घरों में दफ्तरों में सड़कों पर पसर गया तो सबको मजबूरा नींद में जागना पड़ रहा है क्योंकि अब हो जो दोश मर दिया गया है वो पराली जलाने पर है और अगर आप दिल्ली सरकार की सुने तो ऐसा लगता है जैसे कि पंजाब हर्याना उत्तरप्रदेश से ही सारा धुआ सारा प्रदूशन दिल्ली के अंदर आ रहा है पर क्या ये सच है देखिए तो पूरी दिल्ली के ओप पर ये जो दूंद की चादर चाही हुई है इसकी वज़य आखिर है क्या किसी भी नेता से बात कीजे दिल्ली में तो वो सारा दोश जो है आज पास के राज्यों पर मढ़ देते हैं कि यह सारी गलती या तो पंजाब की है अर्याना की है या उत्तर प्रदेश की है तो एक बा गाउ नौइडा और दिल्ली के अंतर जो बे इंतहा इमारते बन रही है उससे जो धूल मिट्टी उरती है वो सबसे बड़ी वज़य है इस दूए की स्मॉग की चादर की अगर हम बात करें गाड़ी से निकलने वाले दूए की तो वो सिर्फ 25 प्रतिशत ही जिम्मेदार है 25 प्रतिशत जिम्मेदारी है गाड़ी से और फैक्टरियों से निकलने वाले दूए की और अगर पराली के हम बात करें जो पराली आसपास के राज्यों में जलाई जा रही है वो सिर्फ 8 प्रतिशत ही कॉंट्रिब्यूट करती है इस स्मॉग को यानि की इस दूंद की शिश करें तो शाहिद आने वाले दिनों में और आने वाले महीनों में आने वाले सालों में दिल्ली को थोड़ी सी राहत मिल पाए तो दरसल जिस नीन की बात अंजना कर रही थी उस नीन से जागी है केजवाल सरकार क्योंकि एंजीटी ने जबरदस पटकार लगाई है एंजीटी ने पूछा है कि आखिर कार अभी तक क्यों सक्ति से कदम नहीं उठाए गया क्यों इस मामले का निप्तारा नहीं किया गया हेलिकॉप्टर से क्यों कृतिम बारिश नहीं कराएगे एंजीटी ने अगली सुनवाई तक दिल्ली में सरकारी या निजी हर तरह की कंस्ट्रक्शन पर रोक लगा दी है कि बर्निंग यानि पत्तियां अकूरा वगेरा ज़नाने पर रोक लगाने के लिए एंजीटी ने डीडिये और एंजीडी को जांच के निर्देश दिये हैं सभी तरह के निर्मार पर रोक दिल्ली समेट यूपी रास्थान अर्याना पंजाब और प्रदूर्शन स्तर का डेटा कोर्ट में देने का निजीड दिया गया है डेटा में छेल शार से बाज आने की ताकीद भी एंजीटी ने की है आज सभी स्कूलों को बंद रखा जा लेकिन नौईदा में देखा गया कि कई स्कूल खुले थे और उन्हें दलील ये दी कि काफी देर से ये ओर्डर आया था जिसकी वज़र से आज स्कूल बंद नहीं किया गया तो नहीं आमने दिखाया किस तरह से लगातार कोर्ट की तरफ से यहां पर सक से सक टिपनी की जा रही है हाला जानलेवा हो गए हैं लोगों को सांस लेने में किनी तकलीफ हो रही है तो सबको मिलके इस दिशा के अंदर काम करना पड़ेगा पी-एम-10-300 से 940 हुआ ये दिल्ली के लोकल कारणों की वज़े से नहीं है तो जब तक क्रॉप बर्निंग का समाधान नहीं निकाला जाए इस समस्या का तब तक नहीं हो सकता सुनलिया ये हैं दिल्ली के मुखे मंत्री और आम आदमी पार्टी के सैयोजक अर्विंद केजरिवाल और दूसरी तस्वीर में जो आपको खेत में पराली जलती हुई दिख रही है वो है इनहीं की पार्टी के पंजाब के विधायक और नेता प्रतिपक्ष सुकपाल खैरा विडम बना देखिए एक ही पार्टी के दो चरित्र सैयोजक कहता है कि पड़ोसी राजियों की खेत की आग ने दिल्ली का दम खोट रखा है और दूसरी और उनहीं की पार्टी का विधायक खुले आम कोट के आदेश की धजियां उड़ाता हुआ अपने सैयोजक की अपील भी ठुकरा रहा है और अब सुनिए जो केजरिवाल खुद दूसरी सरकारों पर धुए का ठीकरा फोड रहे हैं वो कैसे अपने विधायक का बचाओ कर रहे हैं इसे कहते हैं राजनी जो आपकी जिन्दगी नहीं सिर्फ कुरसी देखती है इस दोरे खेल के बाद देखिए बीजेपी का खेल सुनिए मुख्यमंत्री हरियाना के बोल अब इनकी भी हकीकत देखी कागस पर बड़ी कारवाई हो रही है लेकिन खटर राज में जमीन की हकीकत भी आपके सामने है खुले आम जलती पराली और अब पंजाब की कॉंग्रेस सरकार का हाल भी देखिए यहां मुख्यमंत्री ने तो बयान नहीं दिया लेकिन तस्वीरे ही काफी हैं सच बताने के लिए यह तस्वीरें तमाचा हैं उस राजनी पर जो कैमरे के सामने चिंता दिखाती है और कैमरा बंध होते ही चिंता को चिता समान मान कर भूल जाती है जब तक वहां की सरकारें इसका एकनॉमिक वाइबल आल्टरनेटिव नहीं निकालेंगी तब तक यह हर साल हम लोग फेस करेंगे इसलिए मैंने दोनों राज्यों के माननी मुख्यमंत्रियों से मिलने का टाइम मांगा था मैं यह नहीं कहा रहा है मुझे नहीं पता वहां की क्या समस्या है मुझे नहीं पता कि इसका क्या टेकनिकल समाधाने इसका क्या एकनॉमिक समाधाने मैं नहीं जानता यह पयान ही बताता है कि आपके नेता आपकी सांस के लिए कितनी चिंता करते है वैसे केजरिवाल जी पर भी सवाल उठता है कि आखिर जब स्मोग आ गया तब क्यों इसकी याद आई उस वक्त क्यों नहीं ये कोशिश हुई जब मौसम विभाग ने कोहरे की चेताउनी कई दिन पहले ही दे दी थी सवाल ये है कि NGD के आदेशों को खुले आम उसका उलंगन करने के लिए आपके विधायक पर कानूनी कारवाई क्यों नहीं होनी चाहिए इनको ये मजाग दिख रहा है खिलवार दिख रहा है केजरिवाल साथ तो चले जाते हैं बीच-बीच में विपाश्चना करने के लिए आम आदमी कहा जाए नौकरी छोड़ कर सवाल ये भी है जैसके प्रद्मिजा ने अपनी रिपोर्ट पर रिखाया था कि सिर्फ पराली जलाना ही इसका कारण नहीं है और भी बहुत सारे कारण और जब ये तीन दिन पहले हमने शुरुवात इसकी देखी थी उससे पहले भी प्रदूर्शन के इस तर दिल्ली में क ये एकए करके तमाम मंतरियों का हम सूर्थेहाल दिखा रहे हैं केंद्रययस्वास से मंत्री के इमाचल प्रदेश के चुनाओ प्रजार में बिजी अगला मंत्री एक-एक करके इनकी जिम्मेदारी है कि अगर हेल्थ-फेमर्जेसी जैसी परिस्थतिति दिल्ली में है तो NGT ने फटकारा है और अब जाकर आखिर कर जो NDMC है वो जागी है और कम से कम शुरू तो किया है जो पौधे हैं जो रोड के बिल्कुल बगल में पौधे होते हैं उनको धोना शुरू किया है कि आखिर कर जो मिटी जमी है उन पे वो धुल जाए ऑक्सिजन फिर से अच्छे स बनना शुरू हो ये रिपोर्ट दीखिये मेरे संबादा हमारे संबादा ता जिते इद्र बहादूर की प्रदूशर के चलते दिल्ली NCR की आबो हवा इतनी खराब हो गई है कि NDMC ने इस वक्त आपको दिखाना चाहेंगे कि पेडों की धुलाई करना शुरू कर दिया है द और इसी की वज़े से इस तरीके से धुलाई की जा रही है साथी जो नीचे धूल वाला इलाका है उस इलाके में भी पानी पेडों से गिरने के बाद नीचे जाता है और इस वज़े से यहां की मिट्टी जम जाती है ज्यादा धूल नहीं उड़ती है तो इस पोल्यूशन क को कंट्रोल करने के लिए पूरी कोशिस एंडीमसी की तरफ से की जा रही है इस इलाके में पॉल्यूशन बहुत ज्यादा हो गया आखों में इसकी वज़े से जलन हो रही है लोग एक जगे से दूसरी जगे नहीं जा पा रहे हैं एंडीमसी ने अब सोचा है और पत्यों की द आप जाकर थोड़े से नीन से जाग रहे हैं क्योंकि मेडिया का इतना जाधा दबाओ है लगाता है हम आपको दिखाते हैं चीन कैसे एक एक जामपल सेट कर दिया था चीन ने आप ट्रम्प वहाँ पर जाने वाले हैं और सिर्फ कुछ दिनों में पूरी तरह से खुला आस लेकिन दोनों तस्वीरें दोनों शहरों की हकीकत और सत्ता की सोच बता रही थी दिल्ली की तरह बीजिंग भी स्मॉग से जूज रहा था मौसम विभाग ने चार से आठ नॉवंबर तक का अलर्ट भी जारी कर दिया था लेकिन अमेरीकी राष्टरपती ट्रम्प के पहु लेकिन चीन ने हालात पर काबू पाने के लिए एडी जोटी का जोर लगाया और दिल्ली में सिर्फ सियासत होती रही देखे अब स्मॉग की एक बड़ी वज़ा धूल और धुआ बीजिंग ने एंटी स्मॉग गन से पानी की बोचार की लेकिन दिल्ली में हेलिकॉप्टर से छिड़काओ की योजना ही बनती रही काम अब तक नहीं हुआ ठीक इसी तरह स्मॉग रोकने का दूसरा तरीका हो सकता है वाहनों पर रोक बीजिंग ने प्रदुशन फैलाने वाली गाडियों पर रोक लगाई पबलिक ट्रंस्पोर्ट को बढ़ावा दिया लेकिन दिल रही है धूल रोकने के उपाय किये गए जबकि दिल्ली में स्मॉग के लिए 50 प्रतिशत नेर्मान की धूल सिम्मेदार है डिमोलिशन पर 3 दिन बाद रोक लगी है बीजिंग सीमेंट कोईला स्टील का प्रोडक्शन पहले ही रोक चुकी है जबकि दिल्ली NCR में 30,000 फैक् चोड़के एक और कुछ था और डिवन की निरने आज या कल में लिया जाएगा गर जरूर पड़े और स्कूल अलेडी बंद कर दिये गया है डिल्ली के सीम साहब अब तक सोची रहे हैं फैसले ही ले रहे हैं उन पर अमल भी अब तक तैय नहीं हो पाया है बीजिंग जैसी कृत्म बरसात करने की बात करी जा रही है लकिन शायद हम बीजिंग से भी बहुत पीछे हैं क् kadar अब बहुत पीचे हैं बता दिये में सयोगी श्वर्ता सिंग। किया क्या जा सकता है। captivator को भी तस्वीर आपको दिखाते हैं। пес啊। कि वहां जारहिए है कि हेलिकॉप्टर के जरिये बहतर सप्प्रे किया जाये। इसके बाद पानी की बउचार छोड़एए। grup जमॉग है वह सेट् 성 đến dot वो नीचे दब जाए, धर्ती में चला जाए, लेकिन इसकी भी अपनी दिक्कते हैं, यह आपको देख कर लगेगा, पानी गिर रहा है और उसके बाद धीरे धीरे जो पूरा धुन्द है, वो छट जा रहा है, देखिए, बिल्कुल साफ हो गया, कमुवेश ऐसी ही, ऐसा ही अ आए रखा है, तो अब वक्त आ गया है कि आज तक भी आपको एक रिटर्न गिफ्ट दे, इसलिए हम लेकर के आपके लिए आए है, साहित्य आज तक हैने कि तीन दिन चब एक ही मंच पर साहित्य जगत के हिंदी जगत के सबसे बड़े नाम एक साथ होंगे, क्या कुछ आप पर लंवा मुर बड़ा निकला गए, असा ता बकरिया में जादरे शेवरी दाग, शेवरी दाग, सकीजवाद चल्द, पप्त मादमा सकलंद, बाव रामन देखने चला एक सपना तुम्हारी और मेरी रात में बस परक इतना है तुम्हारी सोक के गुजरी है हमारी रोक के गुजरी है भजन समराट अनूब जलोटा सुरीली तान छेड़ेंगे हन्स राज हन्स महफिल में सूपियाना रंग खोलेंगे तो नूरा सिस्टर्स का सूपियाना अंदाज आपको ला जवाब कर देगा मखमरी आवाज के जादूगर तलत अजीज अपनी घजलों से समा बांधेंगे तो मनोज तिवारी भोजपुरी गीतों से महफिल लूटेंगे जी हां सुरो की दुनिया के तमाम सितारों के लिए महा मंच सजाया है सतरा साल से देश के नंबर वन न्यूज चैनल आज तक ने साहित आज तक के महा कुम्भ में आप गीत, संगीत और ग्लैमर के दुनिया के सितारों से रूबरू होंगे निजामी ब्रदर्स की खवाली आपको ताली बजाने पर मजबूर करेगी तो वहीं आज तक के साहित महा कुम्भ में लोग गायक प्रहलाद टिपानिया अपने लोग गीतों से आपका मन मोहूलेंगे इसके साथ ही राजस्थान की मिट्टी की खुश्पू अपने गीतों में समेटे मामे खान की तान पर आप धूम उठेंगे फिल्मी दुनिया के मशूर सितारे रगुवीर यादव साहित आज तक के मंच पर अपने अभिनाएक अला का प्रदर्शन करेंगे तो बहु मुखी प्रतिभा के धनी अभिनेता प्यूश मिश्पू अपनी शांदार परफॉर्मेंस से आपको चौकाएंगे ये सहर ये बोल्यों नींद का जब की ऐसी आई रे जिस रात सहर में खुन की बारिस आई रे तुभारिया हम भी टिक धर नहीं आते है साहित आज तक के महाकुम में शायरी की महफिल भी सजेगी जिसमें मशूर शायर वसीम ब्रेल भी शमा रोशन करेंगे तो उनके साथ मनजर भुपाली, शीनकाफ निजाम, कामिल कैसर, शकील आजमी और आलोक शिवास्तव जैसे दिगज शायर, शेरोशायरी और घजलों से महफिल लूटेंगे तो आपको दीवाना बनाने के लिए इस महाकुम में मौजूद रहेंगे कुमार विश्वास भी तीन दिनों तक आज तक के साहित महाकुम में आप ऐसे ही सितारों को अपने सामने लाइव देखेंगे इन सभी जाने माने सितारों के साथ आज तक को भी आपका इंतिजार रहेगा तो कलिया मंच सजने वाला है दोपहट दो बजे से शुरू होगा उम्मीद है कि रजिस्ट्रेशन आप सबने कर लिया होगा अकर नहीं किया तो आप जरूर कर ले और अजरा आपके सेशन से शुरूआ दूरी आपका फेवरेट कॉन सा है जिसमेरा मेरा फेवरेट से आज जो मैंने कभी भी किया हो साहितिस से लेकर जितने कॉंक्लेव या पंचायत हुए मुझे लगता है प्यूष मिश्रा और स्वानन किरकेरे का जो था वो मतलब है रेजिंग जिसको कहते है आपको लगता है कि आप शब्दों के जरिये वहीं आपको कहीं ले जा सकता है अगर पिछली बार तो वो जुगलबंदी में थे स्वानन किरकेरे साथी लेकिन इस बार उनका सेशन पूरा अकेले है वो संदे को आप देख सकते हैं रवार को सुबर सुबर पहुंच जाए आईजी एंसे वाले साथी तमाम ऐसे राइटर्स लेखा को पोएट्स जिनको आप प पर चलिए देखिए ये मेगा एवेंट होगा आपके पसंदीदा चैनल आज तक पे तीन पूरे दिन एक महा मंच जिसमें साहित्य के सबसे बड़े नाम सबसे बड़े दिग्रज एक मंच पर होंगे हम आपको दिखाएंगे पूरे तीन दिन और जाहिर है मीठी मीठी अगर आप हो तो उसका रंग क्या होगा इसी का हुक्म है सारी हवाएं हमेशा चलने से पहले बताएं कि इनकी सम्थ क्या है हरदिल अजीज शायर, गीतकार, मशूर डायलोग लेखक जावेदक्तर से मिलने आ रहे हैं ना आप आईएगा जरूर क्योंकि साहे ताज तक के महाकुम में आपसे खास तोर पर रूबरू होने आ रहे हैं जावेदक्तर जावेद अक्तर ही क्यों? आज की पीड़ी को अपने उपन्यासों से दीवाना बनाने वाले जेतन भगत भी तो आ रहे हैं हिंदी आपकी मा है और अंग्रेजी आपकी बीवी है दोनों से प्यार कर सकते हो ना साहित आज तक के इस महाकुम्ब में लगातार तीन दिनों तक साहित जगत के सितारों का जमावरा होने वाला है अपनी किताब से मशूर हुए करन जोहर अपनी जिन्दगी से जुड़ी दास्तान सुनाएंगे तो जिस नीलिश मिश्रा के किस से रेडियो पर सुनकर आप दीवाने हो जाते हैं उनके सामने बैट कर कहानी सुनने का मौका आपको साहित आज तक दिलवा रहा है मशूर गीत कार पर सुन जोशी अपनी कविताओं और गीतों से आपके दिल में सरगोशी करेंगे तो कविता में प्रेम के रंग घोलने के लिए गी चत्रवेदी, बद्री नारायन, निधी नित्या और अनामिका भीस मंच पर मौझूद होंगी साहित जगत के दिगज कवी अशोक वाचपई, अलका सरावगी और मैनेजर पांडे आज के साहित पर चर्चा करेंगे देश के प्रधानमंत्रियों पर किताब लिखने वाले संजय बारू, सागरिका घोश, विजयतरवेदी, उद्यमाहुरकर और राम बहदुर राय देश में अब तक के सबसे मजबूत प्रधानमंत्री पर विमर्श करेंगे आज के साहित की दास्तान लेकर लेखक और कवी यतिंद्र मिश्रा, नदीम हसनैन और राना सफ्वी भी आपसे रूबरू होंगी तो लेखक और निर्देशक चंदरपकाश दिवेदी भी आज के साहित की भाषा पर चर्चा करेंगे साहित आज तक के इस महाकूम बेश्क लेखक मयंग तिवारी और राइटर डिरेक्टर सयद अफजल एहमद साहित और सिनेमा पर अपनी बात रखेंगे व्यंग की दुनिया में आ रहे बदलाप और चुटिली चर्चा करने के लिए आपके सामने मौजूद रहेंगे आज के दौर के फिक्शन राइटर अनुजा चौहान, अश्विन सांगी और सुदीप नागरकर की चर्चा आपको फिक्शन राइटिंग की दुनिया में ले जाएगी तो वहीं पौराणिक शास्त्रों पर नए अंदाज में लिखने वाले देवदत पटनायक भी इस महाकुम में आपसे रूबरू होंगे हिंदी साहित जगत के बेस्सेलर लेखकों में शुमार गीता अंजली श्री, गीता श्री के साथ रतनेश्वर भी आपसे मिलने आ रहे हैं तो साहित और राश्वाद पर चर्चा करने के लिए नाशनल बुग ट्रस्ट के अध्धश बलदेव शर्मा होंगे साहित आज तक के इस महाकुम में दिल्ली के पूर्व पुलिस कमिश्टर नीरज कुमार और लेखक एस हुसेन जैदी आपको अंडरवल्ड की रोश्टक दास्तान सुनाएंगे साहित आज तक के ये तीन दिन साहित के इंद्र धनुश की तरह होंगे जिसमें आप साहित के अलग-अलग रंग देखेंगे सांस लेना मुश्किल हो रहा है दिल्ली में इसलिए अब दिल्ली सरकार जाग गई है जो पर्यावहन मंत्री है कैलाश गहलोत वो बता रहे हैं और इवन के बारे में और इवन फेस थ्री वापस आने वाला है आईए सुनिए किसी पाल लीगे इसलिए डीटीसी डीटीसी पांसो और बसों का इंदिजाम कर रही है हाय पे थ्रू प्राइविट कॉंट्रेक्टर्टर्स एंड इस टाइम वे वाल्सो रिक्वेस्टेड डेली मेट्रो कि वो भी कुछ छोटी बसें लेके आएं ताकि जो लास्ट माइल क कि प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम बिल्कुल ना हो तो डीमर्सी ने हमें प्रॉमिस किया है कि वो सो चोटी बसें लेके आएंगी और यह चोटी बसे जो है वो बीस जो रूट से उन पर चलेंगी इतना बड़ा पैसा तीन दिन बाद लागो करना है सी एंगी के स्टीकर्स पिछली बार बटे थे उसके साथ साथ मेट्रो की पार्किंग्स के रिप बहुत हाई है मेट्रो के तुछ का जो रेज किरा है वो बहुत जादा हाई है ऐसे में क्या लोग पॉब्लिक ट्रांपोर करक्रेंगे सी एंगी सीन जी स्टीकर्स के बारे में जो पिछले बार परिशानी हुई और कुछ लोगों ने जो बलत इस्टीकर्स योज्ज कि ए उसके बारे में आई एडियां को डेशेंज दिये गए हैं कि वो एक-एक इक तेकर जो पर काव यूजर को दिया जाएगा उसका प्रॉपर रिकॉर्ड रखा जाएगा है आई अई ग्याग और इस्ट्रिक्ट मैं वह एफ ऐलेवं डिस्ट्रिक्स इन डेली हर एक डिस्ट्रिक्ट में दो स्टेशन्स पर यह CNG स्टेकर्स अवेलिबल होंगे वी विल गिव दी जो CNG स्टेशन्स की लिस्ट है यह हम आपको दे दे जाएंगे तो पोटल पोटल बाइस जो पहले लगे हैं वो लागू होंगे अगर इन्फोर्समेंट एजन्स को वो स्टेकर की ऑपनी स्टेकर कोई डाउट होता है दे कन गों दे वेबसाइट एंचेक वं देर अधर्वाइस ट्रैफिक पोलेसं गेंट टॉच विद आईजियल और दे कन वेरिफाई कि यह स्टेकर सही है या गलत है संद्सराइट नियुक्र है पीम 2.5 वोग आउट seshंदे ए लास्स स्टेकर आइस देकर आओर्प से वो तीन सो खर चुका है और पीम 10 लिट अछेटर वी है विज अरुड साधे आठ सो नौ सो के आश पास पस पीम 10 है और लास 49 आर फई इन आर त्र जो उसका प्रिसक्राइब क्रीटिरिया आजिए गारे यहां ऐसाए। दिल्ली वास्टों से मेरी अपील है कि बिलकुल पैनिक क्रियेट करने के जुरूरत नहीं है कल दो बजे से यह जो बाइस सेशन हैं इन पर आईजेल के स्टेकर्स उपलब कराये जाएंगे ट्रांसपोर्ट का हमारा जो हेल्प लाइन नंबर है अगर फिर भी कोई दिक्कत आ संडे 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 स्कूल बंद है तो अधे मोमें टेकिन डिसीजन अगर जुरूत पड़ी तुसके बारें विचाइब कारण जो है वो जो जो एड़नीं स्टेक्स हैं उसके पराली जराई जारी है उसके में से यह है तो और इमन इसमें कैसे इस साथ एक ब्रेक के लिए हम रुख रहे है लेडिस खबरों के लिए यूही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंदाने पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले